गुरु गोविंद दोहु खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। जी हाँ, कबीर दास जी का ये दोहा शिक्षक के रूप में, यानी एक शिक्षक को चरितार्थ करते हुए उसे किस सम्मान की ओर ले जाता है, ये इस दोहे में साफ झलकता है। पूरा देश 5 सितंबर को शिक्षक दिवस मना रहा है। कृतज्ञ राष्ट्र सर्वपल्ली डॉक्टर राधाकृष्णन हमारे पूर्व राष्ट्रपति को ये सम्मान दे रहा है और उनकी याद में उनके जन्मदिन के मौके पर पूरा राष्ट्र शिक्षक दिवस के रूप में इस दिन को मना रहा है। आज हमारे साथ शिक्षक दिवस के बारे में बातचीत करने के लिए मौजूद हैं पूर्व प्रधानाचार्य विद्या भारती मीरा बाल मंदिर मेड़ता सिटी से लीलाधर सोनी जी। लीलाधर सोनी जी, आपका स्वागत है।
आपका भी अभिनंदन है।
जी लीलाधर सोनी जी, सबसे पहले बात करते हैं 5 सितंबर शिक्षक दिवस पूरा देश मना रहा है।
जी।
5 दिसंबर को ही क्यों 5 सितंबर ही क्यों मना रहा है?
वैसे तो अनेकों देश ऐसे हैं जो अपने अपने देशों में शिक्षक दिवस मनाते हैं।
जी। जी।
अधिकांश देश 5 अक्टूबर को शिक्षक दिवस मनाते हैं, लेकिन हमारा देश 5 सितंबर को शिक्षक दिवस इसलिए मनाता है कि जब हमारे द्वितीय राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन राष्ट्रपति बने तो उनके कुछ प्रमुख शिष्य और प्रशंसक आपके पास गए और कहा कि हम आपके दिव, जन्म दिवस को मनाना चाहते हैं।
जी। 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 जी।
तो उन्होंने यह कहा कि मुझे यह अच्छा लगेगा अगर आप मेरे शिक्षक मेरे जन्मदिन को शिक्षक दिवस के रूप में मनाएं तो मैं अपने आप को ज़्यादा गौरवान्वित महसूस करूंगा।
जी।
और तभी उन्नीस सौ बासठ से हमारे देश में शिक्षक दिवस शिक्षक सम्मान दिवस के रूप में 5 सितंबर को मनाना प्रारंभ हुआ।
जी। जी। तो शिक्षक सम्मान दिवस किस रूप में, यानी कि इसको किस तरह से व्याख्या करेंगे इस दिवस की आप?
हम ये कह सकते हैं कि जिन शिक्षकों ने समाज जीवन को दिशा देने का प्रयत्न किया, अपने अपने क्षेत्र में अच्छा कार्य किया, उनको जिला स्तर पर, राज्य स्तर पर और राष्ट्रीय स्तर पर सम्मानित करने की परंपरा चली।
जी। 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 जी जी।
आज भी हम देखते हैं हर विद्यार्थी इस दिवस का इंतजार करता है और वह यह गर्व महसूस करता है कि मैं अपने शिक्षकों को सम्मान दूं।
जी बिल्कुल। बिल्कुल जी।
परंपरा के रूप में वो कुछ गिफ्ट देता होगा, लेकिन हम देखें जिन शिक्षकों ने एक अच्छा कार्य किया उनका एक ऐसी कमेटी है जो चयन करके उनको राज्य स्तर पर सम्मानित करने के लिए भेजती है और फिर उसी तरह से उनको राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रपति के हाथों से भी उनका सम्मान किया जाता है।
जी। जी। जी।
यह एक परंपरा उन्नीस सौ बासठ से बराबर चल रही है।
जी। लीला जी, हम बात करें डॉक्टर राधाकृष्णन जी की, तो सर्वपल्ली, आपके नाम के आगे सर्वपल्ली डॉक्टर राधाकृष्णन लगाए हुए हैं, सर्वपल्ली के क्या मायने हैं?
दक्षिण भारत में एक परंपरा है कि अपने गांव के अपने गांव के नाम को सबसे पहले लगाते हैं।
जी। जी।
डॉक्टर राधाकृष्णन का जन्म तिरुमन्नी में हुआ था, लेकिन उनके पूर्वज तिरुमन्नी से पहले सर्वपल्ली में रहते थे।
जी। जी जी।
तो परिवार की एक इच्छा थी कि हमारे गांव का नाम बराबर आगे बढ़ता रहे, इसीलिए यह सर्वपल्ली नाम उन्होंने अपने नाम के आगे लगाया और उनके बाद भी उनके बेटे ने भी उस नाम को आगे बढ़ाया।
जी। जी। हम चाहेंगे, हमारे दर्शक जानना चाहेंगे थोड़ा उनके जीवन पर, हम उनकी जीवनी पर थोड़ा प्रकाश डालिए, बताइए किस तरह के थे हमारे पूर्व राष्ट्रपति राधाकृष्णन जी।
सर्वपल्ली जो डॉक्टर राधाकृष्णन थे, एक सामान्य ब्राह्मण परिवार में इनका जन्म हुआ था।
जी। जी।
हम कई बार देखते हैं कि हमारे एक रिश्ता है कि हमने कोई बड़े परिवार में जन्म लिया तो हम कोई बड़ा काम करेंगे।
जी।
साधारण गरीब परिवार में जन्म लेने के बाद भी यह बहुत मेधावी थे और इसके कारण से इनको छात्र जीवन में इनको बराबर रेगुलर छात्रवृत्ति भी मिलती रही।
जी। जी।
प्रारंभिक शिक्षा उनके गांव में हुई, लेकिन प्रारंभिक शिक्षा के बाद में जब आगे की शिक्षा हुई उनको, तो उन्होंने एक पास के ही तिरुपति में लार्थन मिशन क्रिश्चियन स्कूल था, उसमें उन्होंने आगे की शिक्षा उन्नीस अठारह सौ छियानवे से लेकर के उन्नीस सौ तक वहाँ उन्होंने शिक्षा प्राप्त की।
जी। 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 उसके बाद का अगर जी।
उसके बाद वो आगे आगे कॉलेज शिक्षा के लिए, आगे स्कूल स्कूल शिक्षा के लिए तिरुपति गए, वहाँ उन्होंने शिक्षा प्राप्त की और कॉलेज शिक्षा उन्होंने वेलूर जो कॉलेज था, अधिकांश उस समय दक्षिण भारत में क्रिश्चियन स्कूल थे, क्रिश्चियन मिशनरी के कॉलेज थे, उन्हीं में उन्होंने उनकी शिक्षा प्राप्त की।
जी। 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 जी।
एमए की परीक्षा उन्होंने वहाँ का जो मद्रास प्रेसिडेंसी है उसमें एमए में उन्होंने दर्शन शास्त्र में उन्होंने एमए किया और दर्शन शास्त्र में एमए करने के साथ साथ फिर वो शिक्षा के एक क्षेत्र में चले गए और शिक्षक बने।
जी। जी। जी।
अठारह उन्नीस सौ नौ में वो शिक्षक बने और उसके बाद लगातार कई विद्यालयों में उन्होंने पढ़ाया।
जी। जी। जी।
जिस कॉलेज में उन्होंने शिक्षा प्राप्त की उस कॉलेज के वो कुलपति भी बने।
क्या जी।
एक वर्ष तक वहां उन्होंने कुलपति के रूप में कार्य किया था।
जी।
उसके पश्चात वो बनारस चले गए, बनारस के उपकुलपति, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के उपकुलपति रहे।
जी।
इसी तरह से उन्होंने इंग्लैंड में ऑक्सफोर्ड के अंदर भी भारतीय दर्शन शास्त्र को पढ़ाने का वहां काम किया।
जी। जी।
इस तरह से वो लगातार 40 वर्ष तक शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े रहे।
जी, बिल्कुल। यानी शिक्षा के क्षेत्र में काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान रहा।
जी जी।
और अगर हम बात करें राष्ट्रपति बनने तक के सफ़र का उनका, तो किस तरह देखते हैं आप इसे?
40 वर्ष तक शिक्षा का जो उनका कार्यकाल था, बहुत सहज और सरल उनका जीवन था
जी। बिल्कुल जी।
और साथ साथ वो एक स्वतंत्रता सेनानी के रूप में भी बराबर कार्य करते थे।
जी।
जब देश आज़ाद हुआ तो उस समय के हमारे प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उनसे निवेदन किया कि आप सोवियत संघ में विशेष राजदूत के रूप में कार्य करें।
जी। जी। जी।
वहाँ भी उन्होंने उनका वो कहना स्वीकार करके वहाँ कार्य किया।
जी।
उसके बाद जब उन्नीस सौ बावन
जी।
में जब हमारा राष्ट्रपति का चुनाव हुआ, उसी समय उनको उपराष्ट्रपति बनाया गया और ये लगातार 10 साल तक ये उपराष्ट्रपति रहे।
जी। जी।
13 मई उन्नीस सौ बावन से लेकर के 13 मई उन्नीस सौ बासठ तक ये उपराष्ट्रपति रहे थे।
जी।
उसके बाद में 13 मई में ही इनको राष्ट्रपति निर्वाचित किया गया था।
जी।
उसके बाद बराबर लगातार पाँच साल उन्होंने उन्नीस सौ सड़सठ तक राष्ट्रपति का दायित्व निभाया।
जी। ये रही आपकी जीवनी की बात। और हम जीवन में अगर शिक्षा की बात करें तो शिक्षा का महत्व किस तरह से देखते हैं आप?
मनुष्य एक जन्म लेता है,
जी।
लेकिन उसको संस्कारित करने का काम है वो शिक्षा के माध्यम से ही हो सकता है।
शिक्षक का। बिल्कुल जी।
अगर वह जीवन में कुछ सीखता नहीं है तो वह आगे नहीं बढ़ सकता, और शिक्षा देने का काम उसका काम करता है गुरु।
जी। जी। जी।
हम कह सकते हैं गुरु हमारा दूसरा माता पिता होता है।
जी।
हमें जन्म तो माता पिता देते हैं, लेकिन हमारा दूसरा जन्म जो है वो हमारे को गुरु देते हैं।
जी जी। जी। जी।
तो हमारे जीवन में शिक्षा का बहुत बड़ा महत्व है।
जी।
एक व्यक्ति है, वह बहुत बड़ी गाड़ी खरीद लेता है, करोड़ों रुपए मूल्य है उस गाड़ी का, लेकिन जब तक उसको कोई सिखाया नहीं जाता और योग्य संचालक नहीं होता तो वह उस गाड़ी का कोई महत्व नहीं है।
जी। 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 जी।
चाहे वह करोड़ों रुपए की गाड़ी है और चाहे वह एक गांव में रहने वाले की बैलगाड़ी है, हम दोनों के बराबर बता सकते हैं।
जी। जी।
तो शिक्षा एक ऐसी चीज़ है जो उसको सिखाती है इस तरह से चलाना है, और वो शिक्षा देने का काम करता है शिक्षक। और
जी, आप कहें जी, ये कहें एक शिष्य के तौर पर तो शिक्षक की भूमिका है ही, लेकिन एक अभिभावक के रूप में भी आप शिक्षक को बहुत महत्वपूर्ण बता रहे हैं। तो उसके जीवन का उसका सर्वांगीण विकास होकर अनेक क्षेत्रों में भी वो उसको रास्ता दिखा सके।
शिक्षा वास्तव में वही है जो जीवन का सर्वांगीण विकास करे।
जी। बिल्कुल।
आज हम देखते हैं शिक्षा के माध्यम से हमको केवल जानकारियां प्राप्त हो रही है।
जी।
मैं अभी कुछ दिन पहले एक जैन मुनि का प्रवचन यूट्यूब पे सुन रहा था।
जी।
उन्होंने अपने जीवन का एक उदाहरण बताया। उदाहरण बताते हुए उन्होंने कहा पचास साल पहले, आज वो आचार्य है, उन्होंने उदाहरण बताया कि मुझे एक मेरी कक्षा में कक्षा दो तीन की बात थी उनके, एक विद्यार्थी ने प्रश्न किया दो और दो गुरुजी चार क्यों होते हैं,
जी। जी।
दो और दो तीन क्यों नहीं होते, दो और दो पांच क्यों नहीं होते?
जी।
प्रश्न बहुत सामान्य है, लेकिन उस समय जो गुरुजी ने उनको उनको उत्तर दिया वह उत्तर बहुत असामान्य था।
जी।
उन्होंने कहा, जब तुम बड़े हो जाओगे, जीवन में कहीं जाओगे और तुमको एक, तुम्हें किसी गरीब को कोई चीज वापस देनी है, तुम दो और दो करके उसको तीन नहीं दो, इसलिए वो चार होते हैं।
जी। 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 जी।
इसी तरह से तुम्हें कोई चीज किसी से प्राप्त करनी है और दो और दो तुम उससे पांच नहीं लो, इसलिए दो और दो चार होते हैं। प्रश्न गणित का था, उन्होंने उस गणित के प्रश्न के माध्यम से जीवन में नैतिक शिक्षा का भी संचार किया।
जी। जी, एक बराबरी की चीज़।
हमको कैसा रहनी चाहिए, बराबरी कैसी रहनी चाहिए।
जी, जी, जी।
ये एक सामान्य प्रक्रिया, यह करता है शिक्षक जीवन में परिवर्तन लाने का काम।
जी।
केवल अंक ज्ञान नहीं देना, दो और दो चार नहीं देना, उसके साथ में उसको नैतिक नैतिक शिक्षा भी दे दी। कभी हमें जब किसी से लेना है तो हम बराबर लें और देना है तो किसी को बराबर दें, इसलिए दो और दो चार होते हैं।
तो भी बराबर।
यह परिवर्तन लाने का काम एक शिक्षक करता है।
जी, तो गुरु के महत्व को क्या कहेंगे आप? किस तरह से महत्व इसका दर्शाएंगे कि गुरु का महत्व कैसा है, क्या है गुरु?
आपने शुरुआत की थी कबीर जी के दोहे से, और हमारी भारतीय संस्कृति में तो कहा गया है कि गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर् देवो महेश्वर, गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः।
जी। बिल्कुल। महेश्वरा। जी।
आज जो हमारे जीवन में, मैं स्वयं कह सकता हूँ, मेरे जीवन में जो मुझे परिवर्तन नजर आता है, जिन प्राथमिक शिक्षा में मेरे गुरुओं ने जो मुझे शिक्षा दी, उस शिक्षा को मैंने अपने जीवन में अपनाया, तब मैं आगे बढ़ा।
जी। जी।
और मैं आज इस शिक्षक दिवस के अवसर पर मैं अपने उन गुरुओं को निश्चित रूप से नमन करना चाहूँगा, करता हूँ नमन, कि जिन्होंने मुझे इस योग्य बनाया कि मैं आगे बढ़ा।
जी। जी।
हर व्यक्ति के जीवन में अपने जीवन में गुरु का महत्व है।
जी।
और गुरु कह सकते हैं, गुरु एक कुम्हार की तरह होता है।
जी।
कहते भी हैं, गुरु कुम्हार शिष्य माट है, गड़गड़ काडे खोट, भीतर हाथ संवार दे ऊपर मारे चोट।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल, जी।
जब एक कुम्हार कच्ची मिट्टी को घड़े का रूप देता है तो उसको चोट करना भी जरूरी है, लेकिन चोट कब करता है?
जी।
जब पहले उसके भीतर हाथ देता है तो वो घड़े का रूप लेता है।
बिल्कुल।
तो एक शिक्षक कच्ची माटी को भी घड़े का रूप देकर के एक जो बालक उसके पास आता है उसको एक योग्य दिशा देकर के एक सर्वश्रेष्ठ नागरिक बनाने का काम शिक्षक करता है। यह शिक्षक का बहुत बड़ा महत्व जीवन में, हमारे जीवन में।
जी बिल्कुल, बहुत बड़ा महत्व है। लीलाधर जी, समय समय पर हमने देखा है कि शिक्षा के क्षेत्र में परिवर्तन हुए हैं। शुरुआत की बात करें तो गुरुकुल, पाठशालाएं, विद्यालय और अब डिजिटल का ज़माना आ गया है। क्या कहेंगे जो ये चेंजेस आ रहे हैं इनके बारे में? तो
ये सब परिवर्तन युगानुकूल चलते रहेंगे।
जी।
एक युग का था जिस समय गुरुकुल पद्धति चल रही थी और उस गुरुकुल पद्धति एक बहुत श्रेष्ठ पद्धति थी।
जी। जी।
हम पिछला कालखंड देखें तो हमको ध्यान में आता है, हम जब चर्चा करते हैं किसी बुजुर्ग से तो वो कहता है साहब आज़ादी के कालखंड पे अच्छा था और उससे और तुलना करें तो उससे पहले और अच्छा था।
जी।
मैं अभी शिक्षक दिवस के बारे में जब अध्ययन कर रहा था
जी।
तो ध्यान में आ रहा था कि 1835 से पहले ये जो अंग्रेज सरकार जो एक्ट लेके आई थी, एजुकेशन एक्ट 1835 में सबसे पहली बार लेकर के आई थी।
जी। जी। जी।
क्योंकि उनको ध्यान में आ गया जब तक हम भारतीय शिक्षा पद्धति को बदलेंगे नहीं तो हम यहाँ के लोगों में परिवर्तन नहीं ला पाएंगे।
जी।
मित्रों, मैं आप सबसे निवेदन करना चाहूँगा, आज का जो हम समय देख रहे हैं, हम सबकी मानसिकता हो गई है हम शिक्षा प्राप्त करके नौकरी प्राप्त करें।
जी। जी।
जबकि हमारे यहाँ तो एक पहले कहावत थी, आज भी गांव में चलती है, सब जगह चलती है, उत्तम कृषि मध्यम व्यापार,
जी।
नीच चाकरी और बीक निदान।
जी।
यानी कृषि को हमेशा उत्तम बताया गया, व्यापार को मध्यम बताया गया, लेकिन आज हमारी शिक्षा पद्धति ऐसी बन गई कि हम केवल शिक्षा प्राप्त करके केवल नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं। क्या शिक्षा का यह लक्ष्य है क्या?
जी।
शिक्षा का लक्ष्य ये कभी नहीं रहा। शिक्षा का लक्ष्य रहा मानव का सर्वांगीण विकास करना।
जी।
हमारा लक्ष्य बनना चाहिए हम नौकरी देने वाले बने।
जी।
और आज जो पद्धति धीरे धीरे परिवर्तन आया है, अब जैसे कोरोना काल आया, इस कोरोना काल में निश्चित रूप से शिक्षा का रूप परिवर्तन हुआ, लेकिन जैसा हम चाहते हैं प्रत्यक्ष शिक्षा के माध्यम से जो होना चाहिए, मैं समझता हूं उसमें निश्चित रूप से कमी आती है कि वह हम जितना देना चाहें वह नहीं देते हैं।
जी। जी।
जब तक हम आँख आँख से आंख मिला करके बात नहीं करें, सामने बैठ करके शिक्षा नहीं दें, मैं समझता हूं अगर कई बार ऐसा होता है शिक्षक कुछ भी न बोले और सामने बैठा है, उसके व्यवहार से भी हम शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं। परिवर्तन तो निश्चित रूप से आएगा, युगानुकूल हमें परिवर्तन करना होगा।
जी।
यह परिवर्तन आज के लिए आवश्यक भी है और अब निश्चित रूप से हमको नवीनतम तकनीक के आधार पर हमें परिवर्तन अपनी शिक्षा में लाना ही होगा।
जी, आपने एक बात कही आत्मनिर्भरता की, यानी आप नौकरी देने वाले बने, नौकरी ना करें।
जी। जी।
यही बात हमारे प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी ने भी कही है। क्या कहेंगे इस बारे में?
मैं समझता हूं जो हमारी प्राचीन भारतीय परंपरा है, उसी परंपरा को पुनः प्रारंभ करने का काम किया है।
जी।
हम सब जानते हैं भारत विश्व गुरु कहलाता था।
जी। जी।
हमें जो आज इतिहास पिछले बारह पिछले 200 वर्षों में जो पढ़ाया गया वह अधूरा और आधा इतिहास पढ़ाया गया। हमें यह पढ़ाया गया भारत ने कोलम कोलंबस ने भारत को खोजा। मैं पूछना चाहता हूं कोलम भारत कहाँ खो गया था?
अंग्रेजों ने कोलंबस ने कोलंबस ने स्वयं ने जो अपनी डायरी लिखी है, अगर कोई ईमानदारी से अगर इतिहासकार उसको ढंग से पढ़े तो मैं कह सकता हूं उसने लिखा है कि गुजरात के एक व्यापारी ने मुझे दक्षिणी अफ्रीका से यहां तक पहुंचाया था। आप कोई कहते साहब गुजरात का वह व्यापारी था तो वह गुजरात क्यों नहीं गया, उसको को, वहां कोलंबो क्यों ले गया?
जी।
तो निश्चित रूप से उसको वहां से व्यापार करना था, इसलिए वो दक्षिण भारत पहुंचा था।
जी।
अगर उस समय कोलंबो उस समय भारत का ही हिस्सा था, जब चौदह सौ अठानवे में जब कोलंबस भारत आया था, अगर वहां उसको ले जाना होता तो वो भरूच ले जा सकता था अपने, वहां भी उसके जलपान जलयान जाते थे। और कोलंबस ने अपनी डायरी में यह भी लिखा है कि मेरे पास जो जहाज थे उससे अधिक तकनीक वाले जहाज उस गुजराती काना भाई के पास थे। हमारा ज्ञान विज्ञान बहुत उत्तम था, लेकिन हमें जो इतिहास के माध्यम से पढ़ाया गया और उसके कारण से हम एक नौकरी की ओर आगे बढ़ गए। अब जो हमारे प्रधानमंत्री ने जो नवीनतम शिक्षा पद्धति लागू करने का जो निश्चय किया है, उस शिक्षा पद्धति के माध्यम से मूल भारतीय संस्करण को पुनः जोड़ने का प्रयत्न इस शिक्षा नीति में निश्चित रूप से होगा।
जी। शिक्षा नीति की बात की तो अभी हाल ही में नई शिक्षा नीति की भी घोषणा की गई है सरकार के द्वारा।
जी।
क्या कहेंगे इस बारे में, किस तरह की शिक्षा नीति है और आगे चलकर किस तरह से देश को इससे फ़ायदा होने वाला है?
देश आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में।
जी।
हमारी जो प्रथम शिक्षा नीति बनी वह उन्नीस सौ अड़सठ में बनी।
जी।
कोठारी आयोग बना था उन्नीस सौ चौंसठ से लेकर के छियासठ तक उन्होंने अध्ययन किया और उसके बाद उन्नीस सौ अड़सठ में वह शिक्षा नीति लागू की गई।
जी। जी।
उस समय भी क्षेत्रीय भाषाओं को प्राथमिकता देने का तय किया गया था।
जी।
लेकिन मैंने पहले ही आपसे निवेदन किया कि हम गुलामी की मानसिकता में जी रहे थे।
जी।
हम भौतिक रूप से स्वतंत्र हो गए लेकिन मानसिक स्वतंत्र नहीं हुए। तो जो अंग्रेजी की जो पद्धति थी हम उसी को आगे बढ़ाते गए।
जी।
तो हमने उस शिक्षा पद्धति में ten plus one plus three की योजना बनाई थी।
जी।
अड़सठ में यानी इक्कीस साल बाद हम वो शिक्षा नीति लेके आए थे, लेकिन पूर्ण रूप से वह भी भारतीय संस्कारों पर आधारित नहीं थी। शिक्षा नीति वो बन गई, उसमें अनेकों प्रकार की कमियां रही।
जी।
उसके पश्चात 18 वर्ष पश्चात जब राजीव गांधी देश के प्रधानमंत्री थे, उस समय द्वितीय शिक्षा पद्धति लागू की गई।
जी। जी।
उस शिक्षा पद्धति में कई बातें अच्छी थी, लेकिन फिर भी वह देश को पूर्ण रूप से नहीं जोड़ पा रही थी। आज हम जो देश में नवोदय विद्यालय देखते हैं वह उसी शिक्षा योजना का हिस्सा था।
जी। जी।
प्रथम शिक्षा पद्धति बनी, उसमें शिक्षा पद्धति बना, शिक्षा नीति बना दी, लेकिन कार्यान्वयन कैसे होगा यह नहीं किया गया था।
जी।
द्वितीय योजना में कार्यान्वयन को जोड़ा गया और उसके लिए संसाधन क्या होंगे यह भी जोड़ा गया।
जी।
जी।
लेकिन उसमें भी कुछ कमियां थी। उन्नीस सौ बानवे में कुछ सुधार किया गया था, लेकिन उसको हम शिक्षा नीति लागू नहीं कह सकते हैं। अभी हमारे प्रधानमंत्री जो है माननीय नरेंद्र भाई मोदी ने 29 जुलाई 2020 को नई शिक्षा नीति स्वीकृत की है।
जी। जी।
और यह शिक्षा नीति हमारे जो इसरो के पूर्व अध्यक्ष थे के कस्तूरी रंगन, उनकी अध्यक्षता में यह कमेटी बनी।
जी। जी।
और यह मैं कह सकता हूं, यह पहली बार हुआ 17 जनवरी 2015 को तत्कालीन मानव संसाधन मंत्री थी स्मृति ईरानी, और स्मृति ईरानी जी ने उस समय कॉन्फ्रेंस की और उस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कहा यह 33 बिंदु है, इन बिंदुओं के आधार पर हम नवीनतम शिक्षा पद्धति लाने का प्रयत्न करेंगे।
जी। ईरानी जी। जी। जी।
और लगातार 5 वर्ष गहन चिंतन करने के बाद, और मैं तो कह सकता हूं अगर जब लोग इतिहास लिखेंगे यह एक विश्व रिकॉर्ड बनेगा।
जी। जी।
इस नवीनतम शिक्षा नीति के बारे में देश की लगभग 2.5 लाख पंचायतों में इसके बारे में विचार विमर्श हुआ।
जी।
जो शिक्षाविद है उनके साथ विचार विमर्श हुआ, जो शिक्षक है, अभिभावक है, छात्र है, इन सबके साथ सर्वाधिक विचार विमर्श के बाद यह नवीनतम शिक्षा पद्धति 2020 29 जुलाई को हमारे प्रधानमंत्री ने स्वीकृत की कैबिनेट के मीटिंग में।
जी। जी।
और यह निश्चित रूप से आगामी 2 साल में पूर्ण रूप से देश में लागू हो जाएगी।
जी। क्या चीज़ें आप देखते हैं नई शिक्षा नीति में? क्योंकि एक शुरुआती तौर पे जो एक बात आती है वो है कि स्थानीय भाषाएं पर जोर दिया गया है इसमें, और भी कई हैं। क्या कहेंगे इसको किस तरह से जोड़ा जाएगा स्थानीय स्तर पर?
मुख्य रूप से स्कूली शिक्षा में बहुत बड़ा परिवर्तन इस नवीन शिक्षा नीति के द्वारा किया जाने तय किया गया है।
जी।
जिसमें सबसे बात, महत्वपूर्ण बात होगी मातृभाषा को प्रधानता देना।
बिल्कुल।
हम देखते हैं आज अंग्रेजी माध्यम के लो, लोग भाग भग रहे हैं।
जी।
2011 में हमारी जनसंख्या की गणना हुई और हम जनसंख्या की गणना में हम लिखाते हैं कि मेरी मातृभाषा कौन सी है या मैं कौन सी भाषा को जानता हूं।
जी। जी।
हम सबको आश्चर्य होगा, केवल मात्र 12% लोगों ने अपनी भाषा अंग्रेजी लिखाई है, शेष सबने अपनी मातृभाषा भारतीय भाषाओं को लिखाया है।
जी।
ये नवीनतम शिक्षा नीति उन सारी भारतीय भाषा यानी 88% लोगों के प्रतिनिधित्व करते हुए 12% ने लिखा दिया कि मैं अंग्रेजी भाषा जानता हूं, लेकिन वो कितना जानते हैं आप और हम सब समझते हैं इस बात को।
जी। जी।
इसी मूल भावना को 88% जनता की भावना को ध्यान में रखते हुए भारतीय भाषाओं को प्राथमिक शिक्षा में विशेष रूप से प्राथमिक शिक्षण भारतीय भाषा में उसकी मातृभाषा में होना चाहिए।
जी। जी।
हम सब जानते हैं भारतीय भाषा का अपना कितना महत्व है, अपनी मातृभाषा का कितना महत्व है।
जी।
बालक जल्दी से पूरी बात समझ लेता है।
जी।
हम उसको अन्य भाषा समझाएंगे उस प्राथमिक भाषा के शिक्षण के समय, तो वह उतना ज्ञान प्राप्त नहीं कर पाएगा। और हमारे जो शिक्षाविद कहते हैं, बालक का जो सर्वाधिक विकास होता है वह विकास होता है दस वर्ष की उम्र तक, और वह उम्र वो होती है प्राथमिक शिक्षा की। और जब उसके ऊपर हम अन्य भाषाएं थोपते हैं तो वह निश्चित रूप से वह अपने आप को पिछड़ा महसूस करेगा, वह अपनी बात नहीं कह पाएगा।
जी। जी। जी।
हमारे अनेक लोग कहते हैं कि साहब आप ग्रामर नहीं सिखा पाओगे तो कैसे होगा।
जी।
मैं एक छोटे से परिवार में जानता हूँ, मेरा एक छोटा सा पोता है, अब वो अपने आप बोलता है मैं खेलूंगा, वो कभी नहीं बोलता मैं खेलूंगी।
जी।
अब उसको साढ़े तीन साल के बालक को किसने ग्रामर सिखाया?
जी, जी। जी।
तो बालक धीरे धीरे अपने परिवेश से सब बातें सीखता है और मातृभाषा में हम जितना उसका ज्ञान देंगे, और ये ये सबसे बड़ा परिवर्तन इस शिक्षा में ये किया गया है।
जी। एक महत्वपूर्ण एक जो जानकारी, क्योंकि आज देखिए अंग्रेज़ी का वर्चस्व पूरे विश्व में, भारत विश्व गुरु बनने की ओर अग्रसर है, विश्व गुरु बनने की ओर कदम बढ़ा चुका है। तो हम किस तरह से अपनी भाषाओं पर स्थापत्य कर लेंगे इस शिक्षा नीति के ज़रिए, बताइए।
मैं थोड़ा सा आपकी बात में परिवर्तन करना चाहूँगा।
बिल्कुल ज़रूर।
आपने कहा भारत विश्व गुरु बनने की ओर अग्रसर है।
जी।
आप न्यूज़ चैनल वाले हमेशा एक ब्रेकिंग न्यूज़ देते हैं।
जी।
मैं समझता हूं आज से पांच साल पहले आपको एक ब्रेकिंग न्यूज़ दे देनी चाहिए थी।
जी।
21 जून 2015, मैं बता रहा हूं, वह अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है।
क्या बात है। <laughs> जी। जी।
और एक हमारी भारतीय परंपरा को विश्व के एक सौ तिरानवे देशों ने पहली बार उस समय अपनाया।
बिल्कुल। अपनाया। जी।
तो भारत विश्व गुरु था, विश्व गुरु है और विश्व गुरु रहेगा।
जी। जी। बिल्कुल।
और उसके बाद हम देखते हैं हमारी परंपराओं को पूरा देश, पूरा विश्व मना रहा है।
जी। जी।
कहीं भी उसमें धर्म और मजहब आड़े नहीं आता है।
जी।
चाहे वह मुस्लिम कंट्रीज हो, वहां पर भी यह योग दिवस मनाया जाता है।
सब जगह मनाया गया। जी।
और जब योग दिवस करते हुए जब वो सूर्य नमस्कार करते हैं और धरती माता को प्रणाम करते हैं, अपनी अपनी धरती को प्रणाम करते हैं, तो मैं समझता हूं वह हमारी परंपराओं को अपना करके और भारत विश्व गुरु है, ये इस बात को संकेत देते हैं।
जी। जी। जी।
और हमें तो अब इस बात को आगे और बढ़ाना है।
जी।
बस केवल मात्र हमको अपने को स्वीकार करना है कि हम विश्व गुरु है।
जी।
यह परिवर्तन हम सबको अपने जीवन में लाना होगा।
जी, बिल्कुल परिवर्तन तो हमको जीवन में लाना ही होगा। एक आप खुद शिक्षक हैं और शिक्षक का बहुत अच्छी तरह आपने दायित्व का निर्वहन भी किया है।
जी,
आपके अनुभव जानना चाहेंगे एक शिक्षक के तौर पर आपके क्या अनुभव रहे विद्यार्थियों के साथ?
मैं एक विद्या भारती के विद्यालय में मैंने काम किया है।
जी।
विद्या भारती के विद्यालय ऐसे विद्यालय हैं जो शिक्षा के साथ संस्कार देने का काम करते हैं।
जी।
शिक्षा आज के संदर्भ में केवल मात्र जानकारी बन गई है।
जी।
बिना संस्कारों के कोई व्यक्ति काम नहीं करता।
जी।
आज हम जीवन में देखते हैं,
जी।
राष्ट्र जीवन में देखते हैं, जितने बड़े बड़े घोटाले हुए, क्या किसी अनपढ़ ने किए क्या?
जी। जी।
तो हमारे ध्यान में आता नहीं किए। सब लोग शिक्षित थे, उच्च शिक्षित थे, लेकिन जो जीवन में गिरावट आई है वो मूल शिक्षा के साथ संस्कार नहीं होने के कारण से आई है।
जी।
तो मैं अपने जीवन में जब मैंने काम किया विद्या भारती के विद्यालय में, बच्चों को संस्कार देने का काम किया।
जी।
हमेशा कि बच्चे नैतिक शिक्षा के साथ अपना जीवन ज्ञात करें और दूसरा अपनी जड़ों से जुड़े। हमारी जड़ें कौन सी? भारतीयता की जड़ें।
जी।
उन भारतीयता से जोड़ने का प्रयत्न शिक्षा के माध्यम से मैंने अपने जीवन में किया। और मैं आज पूर्व मैंने अपनी सेवानिवृत्ति ले ली अपने शिक्षण कार्य से, लेकिन शिक्षक कभी वास्तव में सेवानिवृत्त नहीं होता है, वह जीवन भर शिक्षा देता रहता है।
जी। नहीं नहीं होता, बिल्कुल। बिल्कुल।
आज भी मेरा यही काम रहता है।
जी।
और मैं अपने जीवन में जिन गुरुओं से मैंने सीखा कि किसी को भी किसी को छोटा मत करो।
जी।
अगर आप एक लकीर खींची हुई है आपके पास में, तो उसके लिए इरेजर का जीवन में उपयोग मत करो।
जी। बिल्कुल।
उस लकीर को छोटा करना है, पास में बड़ी लकीर बना दो, वह अपने आप छोटी हो जाएगी।
एक बड़ी जी, बिल्कुल।
जिन्हें मैंने गुरुओं से सीखा वही मैं जीवन में आगे देने का प्रयत्न करता हूँ।
जी, बिल्कुल। आज हमारा जो विषय है वो भी यही है, शिक्षा और शिक्षक का दायित्व। तो ये एक शिक्षक के रूप में एक अच्छा निर्वहन कर रहे हैं। एक चीज़ जो सबसे महत्वपूर्ण एक और बात दिमाग में आ रही है वो ये है कि 5 सितंबर डॉक्टर राधाकृष्णन जी का जन्मदिन, कुछ ऐसी बात, कुछ ऐसी रचना या ऐसी कोई अ, बताना चाहेंगे उनके बारे में जो हमारे दर्शक जिससे रूबरू हो सकें? कोई भी ऐसा वाक़या जो आपको याद आ रहा हो डॉक्टर साहब के संबंध में?
डॉक्टर साहब बहुत हाजिर जवाबी थे।
जी।
एक विदेश में एक जगह बैठे थे, सब लोग अपनी अपनी बात कह रहे थे, तो एक अंग्रेज ने उनको यह कहा कि देखो आप तो भारतीय हो, अलग अलग रंग के लोग रहते हो, कोई काला है, कोई कैसा है, कोई कैसा है।
जी। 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 जी।
तो वो अपनी हाजिर जवाबी के कारण से उन्होंने तुरंत जवाब दिया, क्योंकि उनको ये अच्छा नहीं लगा कि अंग्रेज हमारे देश को नीचा दिखा रहा है, हमारे भारतीयों को नीचा दिखा रहा है। उन्होंने तुरंत जवाब दिया कि जब ब्रह्मा जी या विधाता जी जब इस सृष्टि की रचना कर रहे थे, तो सबसे पहले जो रोटी उन्होंने बनाई, रोटी सेकते समय वह कच्ची रह गई, तो कच्ची रोटी के रूप में आप लोग अंग्रेज हैं, ये सब गोरे एक जैसे हैं, वो कच्ची रोटी है।
जी। जी। जी।
फिर उन्होंने थोड़ा सी सावधानी बरती, लेकिन बरतते बरतते ही वह रोटी जल गई।
जी।
तो हमारे अफ्रीकन देशों के लोग जिसमें जो ज़्यादा जिनका रंग काला है वो बन गया। लेकिन तीसरी रोटी जब विधाता बनाने लगे तो उन्होंने बहुत सावधानी रखी और बहुत सावधानी के साथ जो रोटी बनाई उस रोटी को हम कहते हैं वो भारतीय बने।
जी। एक
ये जो रंग रूप हमारी एक जैसी ये भिन्नता है वह सावधानी के कारण से है, हम किसी कारण से नीचे नहीं है। ऐसे हाजिर जवाबी थे हमारे डॉक्टर राधाकृष्णन जी।
जी, एक मज़ाकिया लहजे में उन्होंने अपनी बात के जी।
बिल्कुल मजाक के लहजे में और किसी को न चुभते हुए और अपनी बात कह दी कि भारतीय कैसे श्रेष्ठ है।
जी। जी।
तो Leela Dhar Soni जी, आप हमारे स्टूडियो में आपने इस विषय पर चर्चा की, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
एक बार पुनः Doordarshan Rajasthan के माध्यम से सभी शिक्षकों को शिक्षक दिवस की शुभकामनाएं, दूरदर्शन टीम का हार्दिक आभार और जिन गुरुओं ने मुझे अपने जीवन में शिक्षा दी उनको नमन। जय भारत, जय हिंद।